Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ Muradabadi Chicken Biryani ki recipe को शेयर कर रहा हूँ। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट कर देते हैं। सबसे पहले हमें 500 ग्राम्स चिकन लेना है और जिसे हम मैरिनेट कर लेंगे। चिकन में हम सबसे पहले डालेंगे एक चम्मच नमक और उसके अलावा दो चम्मच सौंफ और धनिया का पाउडर जो थोड़ा दरदरा है, और इसके बाद एक चम्मच ग्रीन चिली का पेस्ट मिलाएंगे। अगर आप तीखा खाते हैं तो ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। इसके बाद साबुत मसाले मिलाएंगे जैसे दालचीनी, काले मिर्च, बादियान, लौंगें, बड़ी इलायची और तेज़पात वगैरह। इसके बाद करीब तीन चार छोटी इलायचियाँ मिला देंगे। इन इंग्रेडिएंट्स को मिलाने के बाद हम करीब तीन स्पून कर्ड के मिलाएंगे। कर्ड का एक्स्ट्रा पानी हमने निकाल दिया है और कर्ड को मिलाने के बाद हम इसके अंदर मिलाएंगे आधा नींबू का रस। ज़्यादा रस हमें नहीं लेना है। और रस मिलाने के बाद हम हाथ की मदद से इन सारे इंग्रेडिएंट्स और चिकन को हाथ की मदद से अच्छे से मिला लेंगे और मैरिनेट होने के लिए एक साइड में रख देंगे। इसके अलावा हमें लहसुन और अदरक का पेस्ट भी मिलाना है। मेरी क्लिप वो मिस हो गई है, मैं आपको नहीं दिखा पाया हूँ। अब एक बर्तन में ऑयल लेंगे और उसके अंदर चिकन शामिल कर देंगे जो हमने मैरिनेट किया हुआ है, और करीब दो मिनट तक इसे हाई फ्लेम पर बना लेंगे लगातार चलाते हुए। अब इसके अंदर मिलाएंगे एक रफली चॉप किया हुआ छोटा टमाटर और इसके अलावा इसके अंदर मिलाएंगे साबुत हरी मिर्च पाँच से छः अदद और वन टीस्पून शामिल करेंगे इसके अंदर बिरयानी मसाला। और इन इंग्रेडिएंट्स और चिकन को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके मिक्स हो जाने के बाद हम इसे ढककर हम करीब चार मिनट बनने के लिए छोड़ देंगे। करीब चार मिनट बनाने के बाद चिकन हमारा अच्छी तरीके से भुन गया है। एक बार इसको चम्मच से और चला लेंगे और इसके बाद इसके अंदर हम शामिल करेंगे पानी। हमें करीब एक कप पानी शामिल कर लेना है बड़ा। अब हम इसके अंदर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक शामिल कर देंगे। मैं यहाँ एक छोटा चम्मच नमक ले रहा हूँ और इसे मिला देंगे और बॉईल आने तक वेट करते हैं। बॉईल आने में करीब तीन से चार मिनट का टाइम लगेगा। बॉईल आ चुका है।
अब हम इसके अंदर चावल ऐड करेंगे। मैं यहाँ बासमती चावल का यूज़ कर रहा हूँ, जिसे मैंने करीब पौना घंटा पानी के अंदर भिगो कर रख दिया था। इसके अंदर मिला देंगे। जब राइस और चिकन सही तरीके से मिक्सअप हो जाएगा, तब इसे हम बनने के लिए छोड़ देंगे। हमें इसे दो से तीन मिनट तक ही बनाना है और इस बात का ध्यान रखना है कि पानी हमें 80 परसेंट तक रिड्यूस करना है, इससे ज़्यादा नहीं करना है। पानी हमारा 80 परसेंट तक रिड्यूस हो चुका है। अब हम हल्के हाथ से चावलों को मिला लेंगे एक बार। ध्यान रखेंगे कि हमारे चावल टूटे नहीं। और इसके बाद हम इसे गोल्डन ब्राउन प्याज जो हमने पहले से कर कर रखी हुई है, उससे गार्निश करेंगे। इसके अलावा थोड़ा सा धनिया जो हमने बारीक काटा हुआ है मिला देंगे और लास्ट में हम केसर वाला दूध इसके अंदर मिलाएंगे। हमने थोड़ा सा केसर दूध में मिलाकर रख दिया था, जो हमें बिरयानी पे डाल देना है। वैसे ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो फूड कलर का यूज़ भी कर सकते हैं। बर्तन के लेड पर हम कपड़ा लगा लेंगे और इसे दम लगा लेना है। पहले दो मिनट हम हाई फ्लेम पर दम लगाएंगे और इसके बाद हम करीब पंद्रह मिनट लो फ्लेम पर दम लगाएंगे। इस तरह हमारी शानदार चिकन बिरयानी मुरादाबादी बनकर बिल्कुल तैयार है। खुशबू भी बहुत ज़बरदस्त आ रही है और चावल भी हमारे बिल्कुल खिले खिले बने हैं। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको ज़रूर पसंद आएगी। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। रेसिपी देखने के लिए जो आपने अपना वक्त निकाला, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।